Hello everyone, welcome back to your favourite YouTube channel in JR College. तो आप सभी का welcome है आपके खूबसूरत से चैनल पे जिसका नाम है JR College. तो आप सभी का क्या है, मोस्ट मोस्ट welcome है। जैसे कि आप सभी को पता था कि हम लोग ओसीएम के फिफ्थ चैप्टर के बारे में हम लोग स्टेप वाइज लेक्चर वाइज सीखते हुए आ रहे हैं। जैसे कि हमने पहले लेक्चर में देखा था डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, सेकंड लेक्चर में देखा था स्टेटरी कॉर्पोरेशन, थर्ड लेक्चर में देखा था गवर्नमेंट कंपनी, और ये लास्ट लास्ट लेक्चर होने वाला है फोर्थ फिफ्थ चैप्टर का लास्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर फोर। यहाँ पे क्या होगा, आपका चैप्टर the end होगा। क्या होगा, चैप्टर the end होगा। तो आज हम लोग सीखने वाले मल्टीनेशनल कंपनीज के बारे में सीखने वाले। किसके बारे में सीखने वाले हम लोग, मल्टीनेशनल कंपनीज के बारे में क्या है सीखने वाले हैं। भाई सिंपल, मल्टीनेशनल कंपनीज क्या होता है, मतलब एक कंपनी से ज्यादा कंपनी। सपोज ये इंडिया है, ठीक है, अभी इंडिया में ये कंपनी है, ठीक है, इस कंपनी का नाम है बाटा, ठीक है। अब ये बाटा कंपनी अगर चाहता है कि इस कंपनी को अमेरिका, ठीक है, जापान, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इन इन जगह पे इसको ये बाटा कंपनी डालना है। अब ये बाटा कंपनी है इंडिया का, बट ये बाटा कंपनी अमेरिका में भी जा सकता है, जापान में भी जा सकता है, ऑस्ट्रेलिया में भी जा सकता है। मतलब ये कंपनी हमारे इंडिया की है, इसकी जो होम कंट्री वो इंडिया होगी, बट इसके प्रोडक्ट हमारे अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया में बिकेंगे। मतलब ये बाटा कंपनी के एक कंपनी है, बट इसके कई और कंपनी है अनदर कंट्री में। तो इसी को बोलते हैं मल्टीनेशनल कंपनीज। मतलब एक ब्रांड है, एक ब्रांड एक कंपनी का अनदर स्टेट में कंपनी होना मतलब मल्टीनेशनल कंपनीज है। मल्टी मतलब ज्यादा, समझ में आ रहा है, मल्टी ज्यादा, नेशन मतलब स्टेट, कि अलग अलग नेशन में इसके क्या है, बिजनेस है। तो मतलब इस बाटा कंपनी के मल्टी मतलब ज्यादा, नेशनल मतलब स्टेट, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान, इन इन जगह पे क्या है इसका फ्रेंचाइज, इसका बिजनेस है। तो इसी को बोलते हैं मल्टीनेशनल कंपनीज। एग्जाम्पल आप सभी को पता होगा कि जो इन्फोसिस है, विप्रो है, ये सारी चीजें जो कंपनियां हैं, इस कंपनी की मल्टीनेशनल कंपनीज है, मतलब अलग अलग स्टेट में कंपनीज है। आप सभी को पता होगा। तो Microsoft corporation, Microsoft corporation America की कम, अमेरिका की कंपनी है, बट माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन हर एक कंट्री में यूज होता है। तो उस माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन क्या हो गया, मल्टीनेशनल कंपनीज हो गया, ठीक है। अगर मैं बात करूं नेस्टल की, जो नेस्टल कंपनी है, नेस्टल कंपनी है स्विट्जरलैंड की, बट नेस्टल कंपनी की हर एक जगह पे क्या है कंपनी है, जैसे कि इंडिया में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है। तो नेस्टल क्या हो गई, मल्टीनेशनल कंपनीज हो गई, मतलब कि उसकी एक कंपनी ज्यादा कंपनी है। जैसे कि मैंने बताया कि बाटा की इंडिया में कंपनी है, अब इस बाटा की मल्टीनेशनल में भी कंपनीज है, मतलब ऑस्ट्रेलिया में भी है, जापान में भी है, यूरोप में भी है, अलग-अलग स्टेट में है, अलग-अलग नेशन में है। तो इस कॉल्ड एज आ कि बाटा एक मल्टीनेशनल कंपनीज बन गई है कि नहीं बन गई है बच्चों बताओ मुझे, बन गई है ना? बाटा क्या अलग-अलग स्टेट में कंपनीज है, तो बाटा क्या हो गई, मल्टीनेशनल कंपनीज हो गई, पक्का श्योर। चलो तो मल्टीनेशनल क्या होता है आप लोग ये समझ गए होंगे। अब हम लोग थोड़ा डीप में पढ़ेंगे। चलो सबसे पहले क्या बोला है, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन या मल्टीनेशनल कंपनीज दोनों क्या है, एक है। या मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन बोलो या मल्टीनेशनल कंपनीज बोलो, इज ऑल that same, कोई डिफरेंट नहीं है, ठीक है। चलो क्या बोला है, अब multinational corporation is a business organisation that operates in many different countries at the same time. बोला गया है कि भैया एक ऐसी कंपनी जो कि एक ही समय में बहुत ज्यादा देश में क्या करती है, गुड्स एंड सर्विस से क्या करती है, एक्सचेंज करती है, मतलब मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करती है और सेल करती है। सपोज बाटा कंपनी इंडिया में है, अब इंडिया में सब कुछ बन रहा है, ठीक है। अब बाटा कंपनी इंडिया का है, बट ये बाटा कंपनी जाके धंधा जाके अपना बिजनेस करेगी ऑस्ट्रेलिया में, जापान में, यूरोप में, अलग-अलग नेशन में। तो इसको ऐसा बाटा एक क्या हो गई, मल्टीनेशनल कंपनीज हो गई, ठीक है, क्लियर। चलो अब उसके कुछ फीचर्स देखेंगे, उसके कुछ कला देखेंगे, उसमें कुछ इंपॉर्टेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है देखो, क्या क्या फीचर्स है। पहला क्या है, ह्यूज एसेट्स एंड टर्नओवर। अगर आपको एक मल्टीनेशनल कंपनी चालू करना है तो आपके पास ज्यादा पैसा होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि आपको कंपनी एक से जगह, दो जगह, तीन जगह, चार जगह क्या करना है, स्टेबलाइज करना है। जब आप ज्यादा कंपनियों को स्टेबलाइज करोगे तो आपके पास उतना पैसा होना चाहिए, आपके पास उतने पैसे होंगे तभी ना आप कर सकते हो, आपके पास उतने असेट्स होने चाहिए। अगर आपके पास सिर्फ सौ रुपए, अगर आपके पास सिर्फ सौ रुपए और सौ रुपए से आप एक ही जगह बिजनेस चालू कर सकते हो, तो क्या करोगे आप, सिर्फ इंडिया में करोगे। अगर आपके पास कितना है, हजार रुपया है, तो आप हजार से क्या करोगे, दस नेशन में आप बिजनेस चालू कर सकते हो। क्या कर सकते हो, दस नेशन में बिजनेस चालू कर सकते हो। अगर आप सौ रुपए से बिजनेस चालू कर रहे हो एक जगह, तो आप क्या मल्टीनेशनल कहलाओगे? नहीं कहलाओगे। अगर ये कंपनियां दस नेशन में काम करेगी तो ये क्या कहलाएगी, मल्टीनेशनल कहलाएगी। जरूर श्योर ये मल्टीनेशनल कहलाएगी, क्योंकि ये दस नेशन में काम कर रही है, दस नेशन के लिए क्या कर रही है, काम कर रही है, ठीक है, क्लियर है। तो आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास ज्यादा असेट्स और ज्यादा टर्नओवर होना चाहिए, मतलब ज्यादा पैसा होना चाहिए आपको। आपको अगर ग्लोबल में बिजनेस करना है, आपको आउट ऑफ कंट्री में अगर बिजनेस करना है, अगर आपको इंडिया से रिलेटेड बाहर अमेरिका, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे अगर बिजनेस करना है तो आपके पास बहुत ज्यादा पैसा और आपके पास असेट्स होने चाहिए, ठीक है। चलो सेकेंड क्या बोला है, इंटरनेशनल ऑपरेशन।
MNCs have production and marketing operation in several countries. जैसे मैंने बोला कि भाई जो भी आपका कंट्रीज होगा, सपोज इंडिया कंट्रीज है, अब मैं क्या करूंगा, अगर मेरे पास कम पैसा है तो मैं क्या करूंगा, इंडिया में क्या करूंगा, जितने भी मतलब, जितने भी प्रोडक्शन की चीजें वो मैं इंडिया में क्या करूंगा, प्रोडक्शन करूंगा और बाहर बाहर नेशन में क्या करूंगा, उसको एक्सपोर्ट करूंगा। उससे क्या होगा कि मैं बना रहा हूं अपने इंडिया में, बट सेलिंग कहाँ कर रहा हूँ, नेशन, अलग अलग नेशन में सेलिंग कर रहा हूँ। सपोज इंडिया में बना रहा हूँ, अमेरिका में बेच रहा हूँ, इंडिया में बना रहा हूँ, जापान में बेच रहा हूँ, इंडिया में बना रहा हूँ, अफ्रीका में बेच रहा हूँ, मतलब कि बना रहा हूँ इंडिया में बट एक्सपोर्ट कहाँ पे कर रहा हूँ, अलग अलग नेशन में कर रहा हूँ। तो इसी को बोलते हैं इंटरनेशनल ऑपरेशन। मतलब बनाओ कहीं भी मगर आप इंटरनेशनल में क्या कर रहे हो, उसको बेच रहे हो, मतलब वहां पे एक्सपोर्ट कर रहे हो। अगर मेरे पास बहुत पैसा होगा तो मैं क्या करूंगा, एक कंपनी डाल दूंगा बाटा का इंडिया में, एक कंपनी डाल दूंगा मैं अमेरिका में, एक कंपनी डाल दूंगा मैं वहां पे। तो मैं यहाँ से करूंगा, रॉ मटेरियल्स लेके जाऊंगा और वहां पे मैन्युफैक्चरिंग करूंगा और पब्लिक को क्या करूंगा, सर्विस दूंगा, ठीक है, अपना सेलिंग करूंगा, ठीक है। चलो फिर क्या बोला गया है, centralise control. MNCs are characterized by unity of control. MNCs control business activities of their branches in foreign countries through head office located in the home country. जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि जैसे कि ये बाटा कंपनी है, अब ये बाटा कंपनी सपोज अपने इंडिया में है, अब ये जो बाटा कंपनी है ये हमारे इंडिया में है। अब ये बाटा कंपनी अलग अलग क्या कर रहा है, स्टेट में, नेशन में क्या कर रहा है, नेशन में क्या कर रहा है, अपने कंपनी को एक्सपांड कर रहा है, ठीक है। अभी सपोज ये अमेरिका है, ये साउथ अफ्रीका, ये ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब तीन जगह कर दिया। अभी आपको बोला गया है कि आप जब भी मल्टीनेशनल यूज करोगे, मल्टीनेशनल कंपनीज आप स्टेबलाइज करना है आपको, ठीक है, तो आपको एक होम कंट्री में आपको एक बिजनेस डाल के रखना होगा। होम कंट्री मतलब जहां पे आप रहते हो। सपोज मैं इंडिया में रहता हूं तो मेरा एक हेड ऑफिस इंडिया में होगा। इंडिया में क्या होगा, मेरा हेड ऑफिस होगा और मेरे बिजनेस चलेंगे नेशन में, अलग अलग नेशन में चलेंगे, जैसे अमेरिका, अफ्रीका, जापान में चलेंगे, बट मेरा एक ऑफिस, मेरा एक हेड ऑफिस मेरे इंडिया में, मतलब मेरे होम कंट्री में होना चाहिए, जहां पे मैं रहता हूं वहां पे होना चाहिए, ठीक है। सिंपल, समझ में आया यहाँ तक? और कंट्रोल कौन करेगा, जो भी एमएनसी का मालिक होगा, जो भी एमएनसी का एंटिटी का मालिक होगा, वही क्या करेगा, उसको कंट्रोल करेगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं माइटी इकोनॉमिक पावर, मतलब बहुत ज्यादा इकोनॉमिक पावर है, जैसे कि MNC are powerful economic entities. तो एमएनसी क्या है, देखो मल्टीनेशनल कंपनीज है, मतलब आपको पता है अगर आपकी कंपनी प्रॉफिटेबल है, आपके पास बहुत पैसा है, तो आप क्या करोगे, अनदर स्टेट में क्या करोगे, अनदर नेशन में क्या करोगे, आप अपने बिजनेस को एक्सपांड करोगे। अगर आपका बिजनेस आपके होम कंट्री में अच्छा मार्जिन दे रहा है, अच्छा प्रॉफिट दे रहा है, तो आप श्योर हो कि आपको अनदर स्टेट में, अनदर नेशन में भी आपको अच्छे मार्जिन मिलेंगे। तो आप क्या करोगे, अपने अपने इस बिजनेस को, अपने इस कंपनी को क्या करोगे, फॉलो अप करोगे, मतलब हाई लेवल तक लेके जाओगे। तो तभी भी कभी भी क्या होता है, देखो जब आपकी कंपनी, जब आपकी कंपनी इंडिया बाटा कंपनी है, बाटा कंपनी हमारे इंडिया में अच्छी चल रही है और लोगों का डिमांड है और फॉरेन वाले का भी अच्छा डिमांड है कि भाई हमें भी बाटा चप्पल यूज करना है। अब ये बाटा अगर जा रही है अमेरिका में, ठीक है, ये जा रही है अमेरिका, बाटा कंपनी इंडिया में भी है और यही बाटा कंपनी अमेरिका में भी बनने जा रही है, सपोज एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये अमेरिका में बन गई, अगर ये इंडिया से दस हजार कमा रही है और पांच हजार कहाँ से कमा रही है, अमेरिका से कमा रही है, तो कितना हो गया, पंद्रह हजार हो गया। मतलब कि जितना ज्यादा कंपनियां नेशन में जाएगी तो उतना ज्यादा क्या होगा, प्रॉफिट भी बढ़ेगा। अभी अमेरिका से जाएगी अफ्रीका में तो अफ्रीका से भी पांच हजार कमाएगी, मतलब कैसा कि इनकम जितना जल्दी कंपनी बढ़ेगा उतना उनका इनकम होगा। तो वो क्या होती है, एक माइटी होती है, उससे क्या होता है, इकोनॉमिक का पावर बढ़ता है। अभी देखो, अब इंडिया की कंपनी है, अब दो जगह एक्सपांड कर रही है, अब ये दोनों का मनी अलग अलग होगा ना, यहाँ पे रुपीस चलता है, यहाँ पे डॉलर चलता है, तो हमारे पास आउट ऑफ कंट्री का पैसा आएगा, उससे क्या होगा, हमारे इकोनॉमिक का वेल्थ होगा, हमारा इकोनॉमिक ग्रो करेगा। तो मल्टीनेशनल कंपनीज का यही फायदा होता है कि हमारे कंट्री में बाहर देशों का पैसा आता है, उससे हमारे कंट्री का, हमारे इकोनॉमिक का वेलफेयर होता है, ठीक है। चलो आगे देखेंगे प्रोफेशनल मैनेजमेंट और MNCs employs professional trained managers to handle hug funds, advance technology and international business operation. मैंने आपको बताया कि भाई अब एमएनसी कंपनी है, मतलब मल्टीनेशनल कंपनीज है, बड़े कंपनीज है, तो बड़े कंपनीज के जो मालिक होते हैं, जो ऑनर होते हैं, वो क्या करते हैं भाई, अच्छे अच्छे मैनेजमेंट लाते, अच्छे अच्छे ऐसे एम्प्लॉय लाएंगे, ऐसे पर्सन लाएंगे जो कि प्रोफेशनल हो, जो अपने काम में एक अपना लेवल करे। अगर मैं यहाँ पे पढ़ाने के लिए किसी और को लेके आऊँ तो वो उतना अच्छा नहीं पढ़ा पाएगा, अगर मैं किसी एक्सपर्ट को लेके आऊँ तो काफी अच्छा आपको पढ़ा पाएगा। तो यहाँ पे यही मैटर करती है कि अगर आप एक्सपीरियंस बंदा लाते हो, आप अगर प्रोफेशनल बंदा लाते हो, तो आपको कहीं ना कहीं वो अच्छा एक ग्रोथ करके आपके बिजनेस में देने की कैपेबिलिटी रखता है बच्चों, ठीक है, क्लियर है। तो इसी को बोलेंगे प्रोफेशनल मैनेजमेंट कि भाई एमएनसी कंपनी में हमेशा जो मैनेजमेंट करने वाला बंदा होता है वो बहुत ज्यादा प्रोफेशनल होता है, वो बहुत ज्यादा स्किलफुल होता है, वो बहुत ज्यादा ब्रेन माइंड होता है। तो इस तरीके से एमएनसी कंपनियां चलती है। जब भी एमएनसी कंपनियां आती है तो क्या होता है, पब्लिक को क्या होता है, बोलते हैं ना, लोगों की एम्प्लॉय बढ़ जाती है। सपोज अभी इंडिया में कंपनी है तो इंडिया के लोगों को यहाँ पे जॉब मिल रहा है, अगर ये कंपनी अमेरिका में जाएगी तो यहाँ पे इंडिया वाले अमेरिका जाएंगे काम करने के लिए? नहीं, यहाँ पे अमेरिका वाले लोग क्या करेंगे, इस बाटा कंपनी में काम करेंगे अमेरिका में। तो जब भी मल्टीनेशनल कंपनीज अलग-अलग नेशन में जाती है तो अलग-अलग नेशन में एम्प्लॉयमेंट बढ़ती है, वहां पे एम्प्लॉयमेंट मतलब जॉब मिलता है, लोग क्या होते हैं, लोगों को काम धंधा मिलता है उस कंपनी में, लोग अपना घर संभालते हैं वहां से कमा के। तो ऐसा ही सिस्टम चलता है कि भाई यहाँ पे क्या होता है, पब्लिक को एम्प्लॉयमेंट मिलती है।
अब देखते हैं कुछ मेरिट्स। अगर भाई अगर मल्टीनेशनल कंपनी से कुछ मेरिट्स होंगे, कुछ तो एडवांटेज भी होगा और कुछ होगा डिसएडवांटेज। तो पहले देखेंगे हम लोग क्या देखेंगे, एडवांटेज देखेंगे। ओके चल श्योर है, चल कहना क्या बोला है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। मैंने आपको बता दिया कि MNC create a large scale employment opportunities in host countries. जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि देखो अगर ये बाटा कंपनी इंडिया में है तो यहाँ पे इंडिया के एम्प्लॉय इसमें काम कर रहे हैं और यहाँ पे लोगों को मदद मिल रही है, इस कंपनी में काम कर रहे हैं, अपना घर संभाल रहे हैं। बट ये कंपनी अगर अमेरिका जाती है, ये अमेरिका जाती है तो ये तो सफिशिएंट नहीं है ना कि इंडिया के पीपल अमेरिका जाएंगे आएंगे वहां पे काम करेंगे, नहीं। अब अमेरिका के लोग, जो भी अमेरिका के पीपल होंगे वो इस कंपनी के बाटा की कंपनी में क्या करेंगे, काम करेंगे। क्या करेंगे, जो अमेरिका के लोग हैं वो इस बाटा कंपनी में काम करेंगे, मतलब अमेरिका के लोगों को भी क्या मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, उनको भी क्या होगा, एक बिजनेस करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। तो इससे क्या होगा, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा अलग अलग नेशन में, जहां जहां कंपनी जाएगी वहां वहां पे लोगों को क्या मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। चलो उसके बाद देखते हैं, उसके बाद क्या बोला है, इनफ्लो ऑफ फॉरेन कैपिटल। मैंने आपको बताया पहले ही, मैंने आपको बताया कि अगर ये इंडिया का बिजनेस अमेरिका में जा रहा है या ऑस्ट्रेलिया में जा रहा है तो धनु जो भी अपना बिजनेस करेगा तो भाई जो भी प्रॉफिट होगा अमेरिका का या ऑस्ट्रेलिया का वो कहाँ पे आएगा, इंडिया में आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, डॉलर, यहाँ पे रुपीस क्या होगा, चेंज होगा। हमारे इंडिया में रुपीस चलता है, अमेरिका में डॉलर चलता है, ठीक है। तो अलग अलग नेशन में अलग अलग करेंसी चलती है, तो अलग अलग नेशन के अलग अलग करेंसी अगर हमारे इंडिया में आएगी तो हमारे इंडिया का क्या होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ करेगा और हमारे इंडिया क्या होगा, अच्छे लेवल पे आएगा, ठीक है। तो यहाँ का मतलब यही होता है, ठीक है, कि भाई इनफ्लो मतलब जो भी फॉरेन कैपिटल होगा, जो भी फॉरेन पैसा होगा, क्या होगा, इनफ्लो होगा, मतलब हमारे इंडिया में बाहर से आएगा, उससे क्या होगा, हमारे इंडिया का क्या होगा, ग्रोथ होगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखेंगे टेक्निकल डेवलपमेंट। क्या बोला है, हाँ, MNCs carries the merits of technical development of host countries. भाई सिंपल सी बात है, जो एमएनसी है, एमएनसी क्या जो मल्टीनेशनल कंपनीज है भाई वो कैरी करती है, क्या कैरी करती है, उनके लिए एडवांटेज है कि वो टेक्निकल जो भी मतलब अगर सपोज यहाँ पे देखो, अगर ये इंडिया का एक पीपल है, ठीक है, एक वर्कर है जो कि थोड़ा सा काम कर रहा है, ठीक है, कुछ कुछ काम कर रहा है, और अमेरिका में कोई जो एक पीपल है बहुत स्किलफुल है और वो कुछ एक्स्ट्रा काम कर रहा है, मतलब क्या वहाँ पे कुछ सीखने मिलता है। सपोज आपने इंडिया में काम चल रहा है, अब इंडिया से आपने अमेरिका में काम चालू किया, अब दोनों पीपल क्या है, अलग अलग है। अब इंडिया के जो पीपल है उनका अलग माइंड है, अमेरिका वाले पीपल का क्या है, अलग अलग माइंड है। या because बात करूं कि हर पीपल का अलग अलग माइंड है, तो अब यहाँ पे देखेंगे भाई अमेरिका में किस तरीके से काम हो रहा है, अगर यहाँ पे कुछ अच्छे वे से काम हो रहा है, कुछ शॉर्टकट में काम हो रहा है और अच्छा काम हो रहा है, तो क्या करेंगे, यहाँ का जो भी काम करने का तरीका है उसको क्या करेंगे, इंडिया में भी क्या करेंगे, ले लेंगे। मतलब टेक्निक यूज करेंगे कि भाई कौन से टेक्निक से अच्छा काम हो रहा है। तो जहां भी टेक्निक अच्छा होगा, जहां भी अच्छे टेक्निक से काम होगा, शॉर्टकट में काम होगा, अच्छा काम होगा, फायदे के लिए काम होगा, उस टेक्निक को क्या करेंगे, अडॉप्ट करेंगे हमारे बिजनेस में। तो जब बिजनेस एक से दूसरे देश में जाता है तब हमें कुछ टेक्निकल डेवलपमेंट देखने को मिलता है कि भाई इंडिया में इस तरीके से काम चल रहा था बट अमेरिका में उस तरीके से काम चल रहा है। तो who is ever the best, जो आपके लिए बेस्ट होगा उसको आप क्या करोगे, अपने बिजनेस में क्या करोगे, अडॉप्ट कर लोगे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड वन यही बोल रहा है कि डेवलपमेंट, टेक्निकल डेवलपमेंट के भाई यहाँ पे टेक्निकल क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, ठीक है। फिर क्या बोला है, मैनेजरियल डेवलपमेंट। मैनेजरियल डेवलपमेंट क्या बोला है, MNC companies latest management technique use people employees by MNC do a lot of research in management. मैंने आपको बता दिया कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज है भाई वो क्या करते हैं, अपने प्रोफेशनल बंदे को हायर करते हैं जिनके पास ग्रेट नॉलेज है, जिसके पास मोर स्किल है, वैसे बंदे को क्या करते हैं, हायर करते हैं। और एमएनसी कंपनी ना जो भी पीएचडी कर रहे हैं, जैसे मैंने मैं पीएचडी अभी कर रहा करने वाला हूँ, मेरे भी एग्जाम के साथ लेटेस्ट चल रहे, तो जो पीएचडी करता है वैसे बंदे हायर करते हैं, क्योंकि पीएचडी वाले क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं कि हमारे मार्केट में, हमारे इकोनॉमिक में क्या ही चल रहा है, उससे क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं, एक रिपोर्ट बताते हैं कि भाई मार्केट में इस चीज़ की कमी है तो अपन ये चीज़ करेंगे तो हमारा मार्केट में क्या होगा, डिमांड होगा। तो रिसर्चर हर एक टॉपिक पे रिसर्च करते हैं, तो हर एक मल्टीनेशनल कंपनीज के पास अच्छे अच्छे रिसर्चर होते हैं जो रिसर्च करते हैं हमारे कंट्री को, हमारे नेशन को कि भाई ये बिजनेस कहाँ कहाँ पे चल सकता है, कहाँ कहाँ पे नहीं चल सकता है, इसके बारे में क्या कर सारे रिसर्च करते हैं। रिसर्च करने के बाद एक प्रोफेशनल उस रिसर्च को देख के एक अच्छा डिसीजन ले सकता है और अपने कंपनीज को अच्छी तरीके से क्या कर सकता है, ग्रो कर सकता है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, मैनेजरियल इंप्रूवमेंट, मैनेजरियल डेवलपमेंट, ठीक है। मतलब सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो भी मैनेजमेंट होगा वो क्या होगा, डेवलप होगा, धीरे धीरे क्या होगा, डेवलप होगा। जैसे जैसे रिसर्च होगा, जैसे जैसे लोगों को मालूम पड़ेगा, वैसे वैसे क्या होगा, डेवलप होना चालू होगा, ठीक है। चलो उसके बाद क्या बोला है, improvement in standard of living. Simple सी बात है, by providing quality products and service MNCs help to improve the standard of living of people at hot at host countries. Simple सी बात है, अगर भाई मेरी टी शर्ट की कंपनी है, अगर मेरी एक अच्छी क्लॉथ की कंपनी है, अब वो क्लॉथ मैंने इंडिया में बेच रहा हूँ, इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ, इंडिया में चल रहा है, तो वहाँ का तो इकोनॉमिक बढ़ ही रहा है। अगर वही कपड़ा मैं अमेरिका में बेचूँ तो वहाँ के भी लोग उसे परचेस करेंगे और अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं बच्चों। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मतलब जीने जीने रहने सहने का तरीका, रहने और सहने का तरीका, मतलब किस तरीके से आप रहते हो, आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है, ठीक है। अभी आपका अलग अलग देश में अलग अलग क्या है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है। जिसके पास बहुत पैसा है वो एकदम यूनियन करके एकदम फॉर्मल में रहता है, एकदम फुल, हाँ वर्ड से, जिसके पास नहीं है वो नॉर्मली भी रहता है। तो इस तरीके से क्या हुआ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है। अगर हमारे कंट्री में, अगर बाहर की कोई अच्छी अच्छी कंट्री में, अब बाहर मतलब सपोज अमेरिका की कंपनी कोई इंडिया में आ गई तो उससे क्या होगा, जो भी इंडिया के पीपल है उनको उस कंपनी में जॉब मिलेगा और वो कंपनी में जॉब करे कुछ सीख सकते हैं, उससे अच्छा पैसा कमा के खुद का एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा सकते हैं बच्चों। क्लियर, समझ में आ रहा है? चलो आगे देखेंगे। ये बात किया मैंने मेरिट्स की, अब बात करेंगे डीमेरिट्स की। अगर भाई इतना बड़ा बिजनेस है तो कुछ ना कुछ उसके लिए क्या होगा, डिसएडवांटेज होगा। डीमेरिट्स का मतलब होता है डिसएडवांटेज। ओके, क्वेश्चन में कुछ भी आए, एग्जाम में अगर पूछा गया डीमेरिट्स या डिसएडवांटेज तो आपको यही लिख के आना है, ठीक है, श्योर है। चलो देखते हैं क्या है। Danger for domestic industries, MNCs because of their vast economy power pose a danger to domestic industry which are still in the process of development. Simple सी बात है, अगर भाई कोई इंडिया का कोई मतलब सपोज अब इंडिया का बाटा कंपनी है, अब इंडिया का बाटा कंपनी कैसे बन रहा है ये वर्ल्ड वालों को पता है क्या नहीं पता है, ये नेशन वालों को पता है क्या नहीं पता है। अब जो इंडिया में चल रहा है, जो इंडिया में कोई कंपनी है, सपोज एग्जांपल ये कंपनी है मेरी एक्स वाई जेड लिमिटेड। अब ये एक्स वाई जेड क्या बनाती है, सपोज एक वेफर्स बनाती है, एक चिप्स बनाती है, ठीक है, इनका कुछ अलग ही फंडा है, ठीक है। अभी एक्स वाई जेड कंपनी कहाँ की है, इंडिया की है। अभी एक्स वाई जेड अगर इंडिया में बना रही है तो इस इंडिया वालों को ही इसका चीज़ मालूम है कि इंडिया वालों को जो इसके अंदर काम कर रहा है उसको पता चल रहा है, ठीक है, या जो भी इसका मैन्युफैक्चर उसको पता चल रहा है। बट अगर मैं बात करूं कि अमेरिका वाले को मालूम होगा क्या, अमेरिका वाले को मालूम होगा कि चिप्स इंडिया वाले बना रहे तो एक्स वाई जेड क्या क्या डाल रही है या किस तरीके से इसको मैन्युफैक्चरिंग करे नहीं कर रही है। बट अगर ये एक्स वाई जेड हमारे एक अमेरिका कंपनी में भी इसका एक स्टॉल लगा दे, अमेरिका कंपनी में भी एक और कंपनी इसका स्टेबलाइज कर दे, तो क्या होगा वहां पे अमेरिका वालों को क्या होगा पता चल जाएगा। तो इससे क्या होगा, हमारे डोमेस्टिक का क्या होगा, हमारे डोमेस्टिक क्या हो सकता है, डेंजर यूज हो सकता है, क्योंकि जो हमारे इंडिया में मसाला वगैरह हो रहा है हम क्या कर रहे हैं, बाहर जाके बेच रहे हैं, बाहर आउट ऑफ कंट्री में, आउट ऑफ नेशन में बेच रहे हैं। इससे क्या होगा, हमारे डोमेस्टिक जो भी हमारा इक्विपमेंट्स है वो क्या होगा, कम होगा। सपोज अगर मसाला है, अगर मैं कुछ भी मैन्युफैक्चरिंग करके हमारे इंडिया में बेच रहा हूँ तो वो चीज़ लंबा तक चलेगा, बट अगर मैं यहाँ का चीज़ लेके बाहर जाके बेच के आऊँ तो पैसा तो आएगा, मगर हमारा रिसोर्स क्या होगा, कम होगा। जो हमारा रिसोर्सेज है वो क्या होगा, धीरे धीरे बहुत कम हो जाएगा। पक्का? चलो चलो सेकंड क्या बोला है, repatriation of profits. Repatriation of profit means sending profits to their country. Simple सी बात है कि भाई अलग जगह का अलग अलग क्या है, कुछ कुछ जीएसटी होता है। जैसे आपको पता है GST is the best example. अगर आप इंडिया में सौ रुपया कमा रहे हो तो आपको दस रुपये क्या करना, जीएसटी पे करना होता है, उसको गवर्नमेंट को पे करना होता है। ऐसी हर एक जगह का है। अगर ये बाटा कंपनी इंडिया छोड़ के अगर अमेरिका में जा रही है तो अमेरिका में जो भी प्रॉफिट होगा उसका कुछ परसेंट उसके वहाँ के गवर्नमेंट को देना होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या होगा, जो भाई इंडिया की कंपनी है कमा रही है इंडिया की कंपनी, मगर आपको अलग-अलग नेशन में आपको टैक्स के रूप में देना पड़ रहा है पैसा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं क्या है, डिसएडवांटेज है, क्या है, रिपेट्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। फिर क्या बोला है, interference. Initially, MNC helps the government of host country in a member of ways and then gradually starts interfering in the political affairs of the host country. Simple सी बात है ना, अगर सपोज ये बाटा कंपनी यहाँ पे इंडिया में है तो यहाँ पे सिर्फ इंडिया के पॉलिटिकल इसमें क्या कर सकते हैं, इंटरफेयर कर सकते हैं या कुछ इससे डिसीजन ले सकते हैं। अमेरिका के गवर्नमेंट का कोई भी अथॉरिटी नहीं है। बट अगर ये बाटा, ये बाटा कंपनी या X Y Z company America में जाएगा तो यहाँ पे अमेरिका के गवर्नमेंट यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इंटरफेयर कर सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। यहाँ पे इंडिया वाले नहीं बोल सकते क्योंकि ये कंपनी कहाँ पे है, अमेरिका में। जो कंपनियां जहां होगी वहां के गवर्नमेंट उस पर कुछ भी डिसीजंस राइट्स ले सकते हैं। बच्चों इंडिया में है तो इंडिया गवर्नमेंट लेंगे, अगर अमेरिका में है तो अमेरिका के गवर्नमेंट वहां पे उस, अ, इंटरफेयर कर सकते हैं, बस कंफर्म। तो कहीं ना कहीं ये मेरिट्स है कि भाई आपको जो जो कंट्री में रहना होगा उस उस गवर्नमेंट की बात मानना होगा, उस गवर्नमेंट के थ्रू आपको चलना होगा, ठीक है। चलो उसके बाद क्या बोला है, लास्ट क्या बोला है, लास्ट बोला है misuse of mighty status. MNCs are powerful economic, it is they can afford to bear losses for a long while in the hope of earning huge profits. अब सिंपल सी बात है, अब ये एक्स वाई जेड को लगता है कि भाई मैं इंडिया में अच्छा खासा कमा रहा हूँ, मैं इंडिया में अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर रहा हूँ, मैं जाके अमेरिका में भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमाऊंगा। हो सकता है कि इसकी जो ब्रांड है वो अमेरिका में जाए और अमेरिका के पीपल को पसंद ना आए, इसकी जो ब्रांड है वो अमेरिका में जाए और वहां हो सकता है कि अमेरिका के पीपल को उसको पसंद ही ना आए वो ब्रांड, तो क्या हो सकता है इसको कहीं ना कहीं लॉस हो सकता है। तो मल्टीनेशनल कंपनीज भाई दोनों तरफ एग्री होती है कि भाई वो लॉस होगा तो भी झेलेगी और प्रॉफिट होगा तो भी झेलेगी। तो इसका कोई फिक्स नहीं है कि भाई अगर बाटा कंपनी, चप्पल की कंपनी अगर इंडिया में कमा रही है तो वो जाके अमेरिका में भी उतना ही प्रॉफिटेबल कमा सकती है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। उससे ज्यादा भी कमा सकती है, उससे कम भी कमा सकती है। तो यहाँ पे यही बात बता रहा हूं मैं आपको कि जो बाटा कंपनी अगर इंडिया में सौ करोड़ कमा रही है, अमेरिका में अगर फ्लॉप हो गई तो वहां पे लॉस में भी जा सकती है। तो मल्टीनेशनल कंपनीज को इस टाइम पे बियरिंग करना होगा। अगर लॉस होगा तो भी उनको क्या होगा, झेलना होगा। तो कहीं ना कहीं ये डिसएडवांटेज है बच्चों, क्या है, डिसएडवांटेज है कि फिक्स नहीं होता, क्योंकि वहां का नेशन है, वहां का रूल्स एंड रेगुलेशन चलेगा, वहां पे किस तरीके से बिजनेस करना है, वहां कुछ अलग डेवलपमेंट होगा, कुछ अलग क्लाइमेट होगा, तो उसको मद्देनजर रखते हुए आपको वहां पे बिजनेस क्या करना है, करना है। तो यहाँ पे क्या हो गया, मतलब कुछ फिक्स नहीं है कि आप इंडिया में जैसे कर रहे हो वैसे आपको वहां पे भी करना है, नहीं, कुछ तो अलग हो सकता है। यहाँ पे लॉस को भी क्या करना होगा, मल्टीनेशनल कंपनी क्या करेगी, बियरिंग करेगी। आई होप कि आपको इस वीडियो में सारे डिस्कस कवर हो गए होंगे कि मल्टीनेशनल कंपनी किसको कहते हैं हम लोग, एंड मल्टीनेशनल कंपनी से क्या फायदा है, क्या खराब है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, ये सारे इस वीडियो में आपको काफी अच्छे तरीके से सीखने मिला होगा। आई होप अगर आपको इस वीडियो को पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट्स करना, दोस्तों को शेयर करना। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखना, बाय बाय।